हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu ki Rasoi चैनल पर। तो इतने सारे केक के बर्तन देख करके आप मुझे पता है यही अंदाजा लगा रहे होंगे कि आज मैम लगता है चार टायर का बहुत बड़ा कोई केक बनाने वाली है, बट जो दिख रहा है फ्रेंड्स वो वैसा नहीं है। दरअसल आज मैं एक आपको इतनी बढ़िया टेक्निक बताने जा रही हूँ जिससे आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होने वाला है। होम बेकर्स को भी, यहाँ तक कि जो छोटे-मोटे यूट्यूब चैनल चलाते हैं, वीडियोस वगैरह पोस्ट करते हैं या सोच रहे हैं कि मैं यूट्यूब पर आ जाऊं क्योंकि मैं baking अच्छी कर लेती हूँ, उन लोगों के लिए भी तो video बहुत जरूरी है, एंड तक जरूर देखिएगा। और ये देखिए क्या हुआ मेरे साथ। तो देखा फ्रेंड्स आपने क्या हुआ, आज कुछ इसी तरीके की नई चीज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज की video किस लिए आपके लिए फायदेमंद है वो भी मैं डिटेल में आज इस video में आपको बताऊंगी, बट पहले जान लेते हैं कि हमें चाहिए क्या होगा और हम क्या करने जा रहे हैं। दरअसल मैं आपको आज Prank Cake बनाना सिखा रही हूँ। अब आप सोचेंगे भाई ये तो मजाक वाली चीज़ है, हमारे लिए क्या फायदा होगा। तो देखिए, अगर आप एक homebaker हैं, डेली आपके पास केक के ऑर्डर नहीं आते, तो आपको प्रैक्टिस भी तो डेली करनी होगी ताकि आपका काम और भी ज़्यादा दिन पर दिन अच्छा होता जाए, उसमें आपको काफ़ी हेल्प करेगा। और अगर आप एक बेकर हैं, baking अच्छी कर लेते हैं और चाहते हैं कि सोशल मीडिया पर वीडियोस वगैरह पोस्ट करूं, पर डरते हैं कि रोजाना अगर केक के ऑर्डर नहीं आए तो क्या पोस्ट करेंगे, तो उसमें भी ये आपकी काफ़ी हद तक हेल्प करेगा। कैसे, सारी डिटेल आपको इस video में मिलेगी। बट पहले हमें एक बर्तन ऐसा सेलेक्ट करना होगा जिसके ऊपर हम अपना Prank Cake बनाएंगे। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने खूब सारे यहाँ पर बर्तन रखे हुए हैं, कुछ बड़े हैं कुछ छोटे हैं। तो जिस भी साइज का आप Prank Cake बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं, बट ध्यान रखिएगा बर्तन ऐसा सेलेक्ट कीजिएगा जिसकी नीचे जो एजेस होती हैं वो थोड़ी सी कम हो, पतली हो, इससे आपको इसको छुपाने में काफी आसानी होगी। तो मैं यहाँ पर ये वाला बर्तन सेलेक्ट कर रही हूँ क्योंकि ये मुझे एक परफेक्ट साइज का लग रहा है। और ये जो साइड में आप बड़ा सा बर्तन देख रहे हैं ना, इसकी एजेस काफी मोटी है, इसमें क्रीम थोड़ी ज्यादा लगेगी, बट अगर आपको बड़े साइज का बनाना है और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो आप ये भी यूज कर सकते हैं। तो हमने अपना बर्तन तो सेलेक्ट कर लिया है पतली एजेस वाला। अब जो दूसरा काम है वो ये है कि इसको बोर्ड के ऊपर सेट करना, क्योंकि केक तो बोर्ड पर आ जाएगा बट ये बर्तन तो हमारा नीचे से खाली है, अगर इसको ऐसे रखेंगे तो ये हिलेगा और हम इस पे काम भी अच्छे से नहीं कर पाएंगे। तो इसकी एजेस पर आप दो काम कर सकते हैं, जैसे कि मेरे पास अभी केवल सेलो टेप है तो मैं वो लगा देती हूँ इस तरीके से, और ये नहीं हो आपके पास डबल साइडेड टेप अगर आपके पास है तो आप उसको भी लगा सकते हैं। बेसिकली हमें इसकी एजेस को केक बोर्ड पर फिक्स करना होगा। तो इस तरीके से मैंने चारों तरफ ये सेलो टेप लगा दी और अब हम इसको जब फिक्स करेंगे तो ये थोड़ा बहुत इस पर स्टिक हो जाएगा और जब हम काम करेंगे तो ये हिलेगा नहीं। अब जो मैंने सेलो टेप लगाई है ना वो थोड़ी बाहर आ रही है और इस पर क्रीम लगाएंगे तो वो थोड़ा अनइवन हो जाएगी और पता भी लग सकता है। तो जितनी भी एक्स्ट्रा टेप है उसको हम कट करके यहाँ से हटा देंगे। तो इस तरीके से आराम से हमारा ये जो बर्तन है वो केक बोर्ड पर शिफ्ट हो गया है। तो आज मैं आपको एक ही टायर मतलब सिंगल केक बनाना सिखा रही हूँ, Prank Cake, बट आप टू टायर या थ्री टायर भी Prank Cake बना सकते हैं। अगर आप बोलेंगे तो मैं जरूर इसको दोबारा अपनी नेक्स्ट video में शेयर करूंगी, बट उसके लिए आप मुझे COMMENT जरूर कीजिएगा।
अब क्या है फ्रेंड्स, इस बोर्ड को भी टर्न टेबल पर फिक्स करना होगा, अदरवाइज हल्के वजन की वजह से काम करने के दौरान ये हिल सकता है। तो मेरे पास बड़े साइज की सेलो टेप है और उसको भी मैंने देखिए इस तरीके से राउंड करके लगा दिया है। और अब मैं इसके ऊपर बोर्ड लगाऊंगी तो ये हिलेगा नहीं और हम बहुत आसान तरीके से इस पर काम कर सकते हैं। मतलब रोटेट करेंगे तो भी ये फिक्स रहेगा। तो ये बस छोटी सी प्रिपरेशन हमें करनी होती है। तो हमारा केक स्पॉन्ज का तो आज काम है ही नहीं, बर्तन पे हमारा <laughs> केक जो है वो बन गया है। चलिए अब तैयारी करते हैं क्रीम की। तो आज मैं एक केजी का ऑलमोस्ट आपको Prank Cake बनाना सिखा रही हूँ, तो उस हिसाब से केवल आपको 200 हंड्रेड एम एल क्रीम चाहिए होगी। और फ्रेंड्स ये एकदम अचानक मेरे ख्याल आया था, क्रीम मैं बाहर नहीं निकाल पाई थी तो थोड़ी सी जमी हुई है, तो दो मिनट इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और फिर इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से इसे विप कर लेंगे। और फ्रेंड्स Prank Cake के क्या-क्या और फायदे होते हैं वो सारे मैंने अपने तारा मधु डायरीज दूसरे चैनल पर बताए हैं, डिटेल में देखना है तो वो भी जरूर देखिएगा। और अभी मैं इसे इलेक्ट्रिक बीटर से विप कर लूंगी इसकी स्टिफ पीक आने तक। तो बढ़िया से विप कर लेते हैं। आज कोई केक का ऑर्डर नहीं था फ्रेंड्स, तो मैंने सोचा क्यों ना ये जो नई चीज़ चल रही है काफ़ी फेमस है, मैं भी इसे अपने चैनल पर शेयर करूं। तो जितने भी मेरे होम बेकर्स हैं, जितने भी मेरे यूट्यूबर्स हैं जो अभी-अभी यूट्यूब पर आए हैं, काम करने में डर रहे हैं कि भाई काम कैसे करें, कैसे प्रैक्टिस करें, वो सब इसको देख करके बहुत सारा फायदा उठा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्रीम हमारी विप हो गई है प्रॉपरली अच्छे से। और अब इसे हमें फ्रेंड्स हर हाल में पाइपिंग बैग में भर के ही इसके ऊपर आइसिंग करनी होगी, क्योंकि स्पैचुला से अगर आप करेंगे तो हल्का फुल्का प्रेशर अगर ज़्यादा आ गया आपके डब्बे पर तो वो हिल सकता है। और इस तरीके से ना क्रीम एकदम इवनली उस पर लगेगी और आपको इसकी फिनिशिंग देने में भी दिक्कत नहीं आएगी। तो बस सबसे पहले आपको क्या करना है, इसकी एजेस को छुपाना है। ये देखिए, तो इसीलिए फ्रेंड्स मैं बोल रही थी बर्तन की एजेस अगर छोटी होंगी ना तो आसानी से ये हम इसे छुपा सकते हैं। अब आपको बिल्कुल ईमानदारी से कहीं भी बर्तन नहीं देखने देना है, बढ़िया से हर जगह क्रीम को अप्लाई करना है। और मैं यहाँ पर देखिए टर्न टेबल को रोटेट कर रही हूँ, ना मेरा बर्तन हिल रहा है ना मेरा बोर्ड हिल रहा है, क्योंकि इसे हमने अच्छे से सिक्योर करके फिक्स कर लिया है। और फ्रेंड्स आज आपको एक सीक्रेट भी बताती हूँ, जब मैं ये काम कर रही थी ना तो मेरे बच्चे गए हुए थे स्कूल, उनके एग्जाम चल रहे हैं, आज छोटे वाले बेटे का एग्जाम खत्म हो रहा है। तो आज ये मैं Prank Cake तो बना रही हूँ और ये प्रैंक मैं अपने बच्चों पे करने वाली हूँ ट्राई कि तुम्हारा आज एग्जाम खत्म हो गया है तो उस खुशी में मैंने केक बनाया है। तो अभी किसी को नहीं मालूम है कि ये मैं आज क्या करने वाली हूँ। वैसे मेरा कोई प्लान नहीं था उनको बुद्धू बनाने का, बट जब आज मैं ये Prank Cake आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो छोटा-मोटा प्रैंक तो बच्चों के साथ भी करूंगी। वो लोग भी मुझे खूब इस तरीके से फंसाते हैं आजकल यूट्यूब पर वीडियोस वगैरह देख करके कि मम्मा ये देखो आप डर गई। तो आज मम्मा की बारी है, उन्हें डरा के ही छोड़ूंगी। और यहाँ पर देखिए क्रीम अच्छे से लगाने के बाद ना मैंने लिया है स्क्रैपर और बिल्कुल हल्के हाथों से प्रेशर देते हुए टर्न टेबल को रोटेट करते करते आपको इसको फिनिशिंग देनी है। जैसे हम केक में देते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको देना है, बट हाँ वहाँ हल्का सा फोर्स लगा देंगे तो कुछ भी नहीं होगा, बट यहाँ लगा दिया तो डब्बा और बोर्ड दोनों ही अपनी जगह से हिल जाएंगे। तो बहुत ध्यान से आपको ये काम करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से ये काम करना है। और धीरे धीरे देखिए क्रीम मैं अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ और अब कोई कह ही नहीं सकता कि इसके नीचे जो है वो डब्बा है या पतीला है या गांजी है, जो भी बोलते हैं।
और बढ़िया से स्क्रैपर से आपको इसको फिनिशिंग देनी है। ऊपर भी आप अच्छे से दीजिएगा, बट मेरा आज का जो डिज़ाइन है उसमें मुझे ऊपर इतनी फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है, तो मैं ज़्यादा नहीं दे रही हूँ। साइड में मैं आपको पैटर्न भी बनाना सिखाऊंगी, सो दैट अगर आप कोई ऐसा केक का डिज़ाइन बना रहे हैं जो दूसरी स्टाइल का हो तो आप इसे फिनिशिंग दे सकते हैं। तो बढ़िया से देखिए मैंने पैलेट नाइफ से, स्पेचुला से जैसे भी फिनिशिंग देनी है दे दी है। अब मैं आपको केवल बताने के लिए यहाँ पर ये आइडिया दे रही हूँ। देखिए ब्रश की मदद से भी आप इस पर पैटर्न बना सकते हैं। अगर आपको दिक्कत आती है कि भाई मेरे से अच्छी फिनिशिंग नहीं हो रही, तो ब्रश से इस तरीके से रैंडम स्ट्रोक्स मारिए, बहुत बढ़िया सा पैटर्न बन जाता है। और ऐसे कई सारे वीडियोस मैंने अपने चैनल पर शेयर किए हैं डिफरेंट टाइप्स के किचन के टूल्स को लेकर के, जिससे आप काम फटाफट कर सकते हैं। फिनिशिंग अच्छे से नहीं आती तो वो हाइड कर सकते हैं। ये देखिए, तो ब्रश की मदद से ऐसा पैटर्न आएगा और स्क्रैपर मारेंगे तो कुछ इस तरीके का पैटर्न आपको मिल जाएगा। ये देखिए, कोई नहीं कह सकता फ्रेंड्स कि इसके नीचे केक नहीं है, कहीं से भी बर्तन आपको नहीं दिखेगा। और यही हमें करना है, क्योंकि Prank Cake में अगर कुछ दिख गया तो भांडा वहीं फूट जाएगा, वो नहीं करना है। तो आज के डिजाइन की प्रिपरेशन मैं कर रही हूँ, उसमें मुझे पैटर्न की जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने फिर से इसे प्लेन कर दिया है। बट साइड में मैं ब्रश से ये पैटर्न बनाऊंगी और यहाँ भी आप वेव वाला या नॉर्मल वाला पैटर्न बना सकते हैं। हाँ, स्क्रैपर साइड में मत मारिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि अगर क्रीम पतली हुई ना तो नीचे का बर्तन दिखने लग जाएगा। तो हल्का फुल्का ब्रश की मदद से आप पैटर्न बना लीजिएगा। तो ये हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है, ये देख सकते हैं आप, और बढ़िया सी फिनिशिंग हो गई है। अब आज ना फ्रेंड्स मैं फ्रूट सेपरेशन वाला केक का डेकोरेशन इस पे करने वाली हूँ ट्राई, क्योंकि बच्चों के संग जो प्रैंक कर रही हूँ, अगर उनको कुछ भी नहीं दिया खाने को तो वो और मेरे सिर पे हो जाएंगे कि मम्मा क्या बुद्धू बनाया, कुछ भी नहीं मिला। मैंने सोचा फ्रूट्स के साथ ही कर लेते हैं, कुछ नहीं हो तो फ्रूट्स तो खा ही लेंगे। तो यहाँ पर ना मेरे पास ग्रीन और ब्लैक कलर के ग्रेप्स हैं, बट मैं पूरे पूरे नहीं लगाऊंगी, इनको हाफ हाफ कट करके उस पर सेट करूंगी। तो अच्छे से धो लीजिएगा, वॉश कर लीजिएगा। और इनको मैं बीच में से कट कर रही हूँ, ब्लैक वालों को भी और ग्रीन वालों को भी। आप अपनी चॉइस के कोई और फ्रूट्स भी ले सकते हैं, सो दैट अगर आप कहीं Prank Cake किसी के ऊपर ट्राई कर रहे हैं तो थोड़ा सा तो उन्हें खाने को कुछ मिल जाए, क्योंकि केवल क्रीम ही होगी और उसे आप खा नहीं सकेंगे ऐसे। तो फ्रूट्स का ऑप्शन बहुत बेस्ट रहता है और क्रीम के ऊपर लगाने से इसको कुछ हार्म भी नहीं होता, आप आराम से खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ग्रीन और ब्लैक कलर के कुछ ग्रेप्स को कट कर लिया है और थोड़ा सा कलर कॉम्बिनेशन ब्राइट लगे तो मैंने एक अनार के दाने भी निकाल करके बाउल में रख लिए हैं। चलिए अब अपने केक पर आते हैं। अब मैं फ्रूट सेपरेशन वाला डिजाइन बना रही हूँ, जैसे कि मसाले दाने होती है, अलग अलग चीजें सेपरेट रखी होती हैं। तो मैंने लिए एक टूथपिक और बीच सेंटर लेकर के यहाँ पर मैंने कुछ लाइंस ड्रॉ कर दी हैं, जिससे कि मेरा केक छह डिवीजन में बट गया है। तो मेरे पास तीन कलर के फ्रूट्स हैं, तो दो दो कॉलम हर किसी के हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है ये स्टार नोजल, आप साइड में इसकी क्लियर पिक भी देख सकते हैं। और इसमें मैंने बची हुई सारी whipped cream भर दी है और जो लाइंस अभी हमने डिवीजन वाली बनाई थी ना, उस पर आगे पीछे करते हुए हम बॉर्डर बना देंगे। तो यहाँ पर ये देखिए, सिर्फ आपको आगे पीछे करना है और ध्यान रखना है सिमेट्री का। ये एक तरीके की डिवीजन हम कर रहे हैं, तो कोशिश तो कीजिए बराबर की सारी बने, बट मुझे इसको बनाते वक्त लग रहा है कि मेरे डिवीजन शायद बराबर नहीं हुए हैं, बट आप इसे बहुत ही अच्छे से ड्रॉ करके बनाइएगा। तो यहाँ पर देखिए आगे पीछे करते हुए मैं ये बॉर्डर बना रही हूँ, बहुत ही प्यारा सा नीट बॉर्डर बन रहा है। ये देखिए स्टार नोजल की मदद से, और जितनी क्रीम मैंने व्हिप की थी ना फ्रेंड्स, ऑलमोस्ट सारी इस केक में लग जाएगी। और इसके बाद इस बची हुई क्रीम का आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि प्रैंक के बाद तो ये सारा वेस्ट हो जाएगा, वो भी मैं video के एंड में आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर डिवीज़न होने के बाद अब एक एक कॉलम के अंदर हमने जो फ्रूट्स कट करके रखे हैं, उनको सेट करेंगे। तो यहाँ पर जो ग्रीन वाले हैं, उनको मैं पहले सेट कर रही हूँ और यहाँ पर ऐसे नहीं आपको भर देने हैं कि बस उल्टा सीधा आपने रख दिया, एक प्रॉपर अरेंजमेंट के साथ रखेंगे ना तो वो दिखने में भी काफ़ी सुंदर लगेगा। तो ये ऑलमोस्ट देखिए चार लाइन में मेरी रो कंप्लीट हो गई है धीरे धीरे अच्छे से इसको मैंने बिना गैप छोड़े फिल कर दिया है। अब मैंने एक कॉलम छोड़ दिया है क्योंकि वहाँ मैं रेड अनार के दाने डालूँगी, कलर कॉम्बिनेशन को थोड़ा सा मैं ब्राइट दिखाना चाहती हूँ अच्छे से। तो अब मैं ब्लैक वाले ये ग्रेप्स सेट कर रही हूँ। जैसे मुझे आज ये वाले फ्रूट्स मिले, आपको जो फ्रूट्स मिलते हैं आपको ट्राई कर सकते हैं। और अब इनके बीच में ये जो अनार के दाने हैं उनको मैं सेट कर रही हूँ। अगर आपको स्ट्रॉबेरी मिलती है, चेरीज मिलती है, आप वो ले सकते हैं, या फिर आप चॉकलेट्स को लेकर, जेम्स को लेकर के भी ये Prank Cake बना सकते हैं और बाद में आप उन्हें चॉकलेट वगैरह दे करके एंजॉय कर सकते हैं। क्योंकि भैया Prank Cake जिस पर अप्लाई करेंगे ना, वो थोड़ा बहुत गुस्सा हो जाएगा, भाई क्या बना के दिया है तुमने, और फिर आप उनको उस चीज़ों से खुश कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने फ्रूट्स कट करे थे उनके दो दो कॉलम्स का अरेंजमेंट मैंने प्रॉपरली देखिए किया है। हरा है, फिर लाल, फिर काला, फिर हरा, और अब नेक्स्ट वाले में फिर से लाल आएगा और फिर काले अंगूर। तो इस तरीके से बहुत ही प्यारा सा एक कलर कॉम्बिनेशन लग रहा है। बच्चे सोच रहे हैं अंदर बाहर बैठे हैं कि मैं क्या कर रही हूँ, मम्मा कोई केक का ऑर्डर है वो शायद कंप्लीट कर रही है, अभी उन्हें बताया नहीं है कि मैं तुम्हारे लिए केक बना रही हूँ। तो चलिए आज का तो मज़ा ही आने वाला है। video को एंड तक प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर देखिएगा, इनके रिएक्शन ज़रूर देखिएगा। ये बच्चे हमें बहुत बुद्धू बनाते हैं, आज मम्मा की बारी है। और ये हो गया हमारा लास्ट वाला कॉलम भी कंप्लीट। तो इस तरीके से फ्रेंड्स फ्रूट्स को लेकर के मैंने बताया आपको, चॉकलेट्स को लेकर के भी आप बना सकते हैं, बट अगर आप अपने चैनल के लिए कोई video शूट करना चाहते हैं तो क्रीम या जेल वगैरह से भी केक की decoration कर सकते हैं। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, सारे फ्रूट्स लगाने के बाद जो एंड है ना, जहाँ पर एजेस है, वहां पर भी मैंने थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ा था, सो that एक प्रॉपर ऊपर वाला बॉर्डर बना दूं, जिससे कि ये पूरा केक एक तरीके से एक सिमेट्री में आ जाएगा, शेप में आ जाएगा और सुंदर लगेगा। तो धीरे धीरे करके मैंने ऊपर ये बॉर्डर बना दिया है और अब सेम नोजल से सेम बॉर्डर हम नीचे भी बना देंगे, क्योंकि किसी को कोई चांस नहीं देना कि भाई कोई लगे कि भाई केक नहीं लग रहा है नीचे, क्योंकि बर्तन हल्का फुल्का दिख सकता है एजेस पर, तो वहां पर भी अच्छे से इसको हाइड कर देंगे बॉर्डर की मदद से। और हमारा फर्स्ट क्लास ये देखिए एक केजी का fruit Prank Cake रेडी है। तो नीचे का बॉर्डर बनाने के बाद ना अभी थोड़ी सी इस पर शाइनी इफेक्ट देने के लिए मैं स्प्रे भी कलर करूंगी। हालांकि क्रीम और इन सब चीज़ की मेरी वेस्टेज है, बट कोई बात नहीं, ओरिजिनल चीज़ लगानी है तो कुछ करना होगा। अब बीच में ना अगर आप किसी के बर्थडे के लिए Prank Cake बना रहे हैं तो बर्थडे का कोई टॉपर लगा दीजिए, इस तरीके का जो भी आपके पास फैंसी टॉपर हो, बट स्टैंडिंग वाला टॉपर इस पर नहीं जाएगा क्योंकि नीचे तो हमारे डब्बा है या गंजी है जिसे बोलते हैं, केक नहीं है जिसमें ये इंसर्ट हो। तो मैंने तो वैसे किसी बर्थडे के लिए नहीं बनाया है, तो मैंने एक रेड चेरी लगा दी है और थोड़ा सा सिल्वर स्प्रे कर देंगे क्रीम के ऊपर ऊपर। फ्रूट्स पर आप नहीं जाइएगा, अदरवाइज वो थोड़े से छुप जाएँगे, उनका जो कलर है वो थोड़ा सा डल हो जाएगा, बट क्रीम के ऊपर आप अच्छे से स्प्रे कीजिएगा। और अगर आप फ्रेंड्स ये Prank Cake या एक नॉर्मल fruit केक भी बना रहे हैं और चाहते हैं ये फ्रूट्स आपके फ्रेश रहें कुछ देर तक, तो उसके ऊपर ना न्यूट्रल जेल और पानी का मिक्सचर इस तरीके से लगा करके ब्रश से स्प्रेड कर दीजिएगा। और ये ना हो तो थोड़ा सा शहद को पानी में मिलाकर आप वो भी लगा सकते हैं, इससे ये जल्दी काली नहीं पड़ेंगे, फ्रेश रहेंगे। और ये तो Prank Cake है, जल्दी से ओवर हो जाएगा, बट अगर आप किसी को fruit केक बनाकर गिफ्ट कर रहे हैं तो ये वाली प्रोसेस जरूर कीजिएगा। डिटेल इसका देखना चाहते हैं तो मेरे इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उसका लिंक देख करके आप प्रॉपर एक fruit केक की रेसिपी भी देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रूट्स को देख के आहा क्या मजा आ रहा है, एकदम चमकते चमकते फ्रूट्स हैं और मतलब बढ़िया लग रहा है। कोई नहीं अंदाजा लगा सकता कि ये डब्बे के ऊपर बनाया हुआ केक है। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लग रहा है। और अभी मैं इसे Instagram फेसबुक पर भी डालने वाली हूँ, तो वहां भी देखते हैं लोगों का क्या रेस्पॉन्स आ रहा है। और अगर अच्छा रेस्पॉन्स आया तो मैं two tier, three tier, four tier में भी आपके साथ Prank Cake की ये जो डेकोरेशन है, रेसिपी नहीं डेकोरेशन शेयर करूंगी। तो यहाँ पर इसको ले जाने से पहले ना फ्रेंड्स दो चार क्लिप शूट कर लेती हूँ, अदरवाइज फिर बाद में मौका नहीं मिलेगा। Prank Cake रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। मैंने फ्रूट के स्टाइल का बनाया है, सो that काटने के बाद उनको कुछ नहीं मिलेगा, बट फ्रूट खा के खुश तो हो जाएंगे, नहीं तो बोलेंगे मम्मा ने कुछ खाने को नहीं दिया। तो अभी बाहर वाले रूम में बैठे, आ रही हूँ मैं केक लेकर के, ठीक है। मैंने रूम बंद करके इस केक को बनाया है और उनको बिल्कुल नहीं पता है कि ये बन चुका है, क्योंकि जब वो स्कूल से आए थे तो मैंने इसके ऊपर क्रीम कर दी थी और फ्रूट्स काट रही थी, तो उन्हें बिल्कुल नहीं अंदाजा कि इसके नीचे केक नहीं है। तो अभी फटाफट चलते हैं। लो भाई आपका केक आ गया है। कब से वेट कर रहे थे?
दो घंटे से या दस ट्वेंटी फोर आवर्स
<laughs> चलो चलो खा लो खा लो, चलो चलो खा लो खा लो। कैंडल वैंडल नहीं है तुम्हारे एग्जाम, क्योंकि प्रांशु के एग्जाम खत्म हो गए हैं तो मैंने केक बनाया है, ठीक है। यार परी आ जाओ तुम भी,
मम्मा पहले मैं थोड़ा फ्रूट खा लूं।
खा लो खा लो फ्रूट्स खा लो। कौन सा फ्रूट पसंद है?
ग्रेप्स,
हाँ, और उसके बाद क्या खाओगे?
अनार,
हाँ खाओ खाओ खाओ। परी तुम भी खा लो फ्रूट्स, अच्छे से खाओ फ्रूट्स। हम्म, खाओ खाओ खाओ। चलो अब केक काट लो, अब खाने का टाइम हो रहा है।
चलो
काटो काटो,
हाँ।
इनको काटना ही नहीं आ रहा। परी तुम काटो। क्या है, क्या हुआ? काटो ना। ये केक क्यों नहीं कट रहा है भाई?
पता था यही होगा।
क्यों? क्या पता था?
अरे अब तो देखा, ये तीन दिख रहा है मुझे।
हुए थे ना, तो ये तुम्हारी खुशी में हमने मम्मी ने बनाया है।
ये क्या है?
मुझे यही होगा सुना है।
बड़ी बेटी तो समझ गई ये केक नहीं है, ये है
तो ये क्या ये क्या है?
अरे अरे।
ये है हमारा Prank Cake. इसको क्या बोलते हैं? ये लोग यूट्यूब में मुझे खूब सारे ना प्रैंक्स दिखाते हैं, मम्मा देखो आइडियाज़ ये आइडियाज़ वो। आज तुम्हारी मम्मा ने तुम्हारे संग प्रैंक कर दिया। मज़ा आया? चलो, पर मैं तुम्हारी गंदी वाली मम्मा नहीं हूँ, थोड़ी सी अच्छी वाली मम्मा हूँ, तो तुम क्या कर सकते हो, ये फ्रूट्स निकाल करके खा सकते हो। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी चाहें तो अपने घर में या अपने फ्रेंड सर्कल में Prank Cake बना सकते हैं। इन लोगों को तो मैंने फिर भी फ्रूट्स दे दिए, बट आप क्रीम या जेल की डेकोरेशन कर सकते हैं। फटाफट फ्रूट्स खा लो और अब मैं सारी क्रीम निकाल के वापस डंप करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरीके से सारे डब्बे की क्रीम जो है मैंने पहुंच करके निकाल करके ये बाउल में निकाल ली है और इससे कोई भी आप दूसरा Prank Cake बना सकते हैं। अगर यूट्यूब के लिए वीडियोस वगैरह शूट करना चाहते हैं और आपको केक की डेकोरेशन अपने चैनल पर दिखानी होती है तो इस तरीके की क्रीम को आप रखिए, फिर से दूसरे केक पर लगा करके डेकोरेशन कीजिए। बट इसको खाने में यूज ना कीजिए, इसको केक की डेकोरेशन में तरह तरह की के दिखा करके आप डंप कर सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। और आ, मेरी इस मेथड से अगर मेरे जो बिगिनर्स हैं उनकी थोड़ी बहुत भी हेल्प हो जाती है तो मैं समझूँगी कि मेरा इस वीडियो को बनाने का जो मेन एम था वो सफल हुआ। और बच्चे तो बड़े गुस्सा कर रहे थे कि मम्मा क्या आपने हमारे इतना केक बनाती हो और हमें केक नहीं दिया, बट मैंने उनको सारे फ्रूट्स खिला डाले जो भी कट किए थे कि भाई ये खा लो, और चॉकलेट दे दिया कि भाई मुझे ये Prank Cake बनाना था, आपके साथ शेयर करना था, तो मैंने बताया। अब उनके पापा आने वाले हैं तो बोले पापा को भी बताएंगे, तो देखते हैं उनका रिस्पॉन्स। और आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो फ्रेंड्स, इससे कुछ आपको सीखने को मिला हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में फिर से कुछ नया सीखने के लिए।
भाई इसके ऊपर
अरे क्या? मैं पापा को भी बताएँगे।
बताएंगे।
हाँ पापा को भी बता देना। लो पापा तुम्हारे आए गए।
आज वो केक मिला।
हमने हमको केक खिलाया।
वेरी गुड, फिर तो तुम्हारे एग्जाम खत्म हो गए। वेरी गुड।
हाँ।
केक मिला।
डब्बे वाला।
डब्बा?
ये देखो।
डब्बा कौन सा है?
ये है हमारा केक। कट ही नहीं रहा था।
काट ही रहा था।
ये।
तो यही था फ्रेंड्स आज केक की रेसिपी को लेकर के हमारा घपले वाला वीडियो। बट कल ओरिजिनल केक की रेसिपी के साथ, डेकोरेशन के साथ मैं फिर मिलूंगी। Bye bye, take care.